जैशी नरिशी मैं होस्तर संदेसक साया स्वागत करती हूं आप सभी का आज हम आपको प्राशी फिल बता रहें तो सबसे पहले स्टाट करते हैं मेश राशी से मेश राशी वालग साथ अपका पैलन्स रहेगा आपका धन संपति बनी रही है परवारी जीवन भी आपका अच आपकी थोड़ी ताल मिल के साथ, लेकिन काम आपकी बंते रहेंगे, आपको करना क्या है, अगले 6 रंग शुब रहेगा, आरा फिरोजे रंग पहनेंगे, मगण गणेश की सेवा करेंगे, तो निश्वत रूप से आपका दिन अच्छा रहेगा, नेक्स नमबर पर आते है व वाहिक जीमन आपका अच्छा है, बहतर बना हुआ है, आपको पांच नमबर आपके लिए शुब रहेगा, भागे रहेगा, और आपको जो काला उनी कंबल जो है, यदि आप किसी को दान करते हैं, तो इससे आपको केतियो की सुरक्षा मिलती है, आपके लिए जो शुब है रंग है, सलेटी है, तो और भागेंग आपका लगी लंबर पांच रहेगा, निक्स नमबर भी आता ही, मितुन राशी, मितुन राशी वालो, आपको जो है, सुस के मामले में बढ़िया रहेगा, धन संपती में थोड़ी से आपको खिचावट है, पनी की पैसे की थोड़ी से का है कि 100% प्रफेट कोई भी नहीं होता है, बैलन्स बना के रखना पड़ता है लाइफ में, आपको तीन नमबर आपके लिए लगी रहेगा, और आपको गुलाबी रंग का प्रयोग करना चाहिए, और घर में रखिए या मचली को चारा डालेंगे तो आपके लिए अच में आपकी थोड़े दिक्कत है, वैक जीवन में भी आपका बहुत अच्छा नहीं है, यानि कि आप लोग थोड़े से करकराशी वाले जो हैं, जल तक से प्रभाईत होते हैं इनका इसलिए, बहुत ज़़दे सोचते हैं क्योंकि इनको चंदमा बड़ा हावी रहता है, चं आपका शूब रंग आपका साथ नमबर लगी है, शूब रंग आपका लेसलेटी रहेगा, और गेहू या गोड़ चरा जो है, गईयां को खिलाएंगे, घाये को खिलाएंगे, हरा चारा गाये को खिला सकते हैं, तो इस लिश्चित रूप से आपको कोई दिक्कत नहीं थोड़ा सा आपको अपने परिवार के तरफ देखना है, थोड़ा सा धन्संपत्ति के वारे में देखना है, और समान को थोड़ा से अराम से रखेगा, चोरी ना हो जाए, आपको पांच नमबर भाग्यंख है, आपको लाल मरून रंग पहनना चाहिए, और घर में जो है आ तब टोडर में लागे, आलोबर आगर हम देखें, प्रेम समद अच्छे है, वेवसाई बेच्छा है, परिवार बेच्छा है, और शाद शाद जिंदिगी भी अपके अच्छी है, फिर भी थोड़ा बात अपन डाउन होता है, लाइफ है, क्योंकि मैंने आपको पताया है, 100% कभी होई होता ही नहीं है, तो थोड़ा सापको अपना ध्यान रखना है, करने राशी वालो, चार नमबर आपके लिए शुप रहेगा, और आपको क्या करना है, आपको मालक्ष्मी की सेवा पोजा पाट करनी चाहिए, इससे आपके लिए अच्छा टाइम रहेगा, और आप क्या कर सकते हैं, पेले रंग के वस्तुर का प्रोक कीज़े तो आपको निश्य दुरूप से लाब मिलेगा, नेक्स संबर पर आती है, तूला राशी, तूला राशी वालो, आपका दिन के ऐसे रहेगा, तो सौस आपका अपन डाउन के साथ रहेगा, थोड़ा सा तना चाए प्रेम समंद हो, चाए पती पतनी का समंद हो, या आपका बिजनिस भी हो, कुछ भी हो, थोड़ा सा सोच समझ लिया करो, अंदिशास तो कभी किसी पर भी नहीं करना चाहिए, तो आपके लिए क्या है, छे नंबर आपके लिए लखी रहेगा, और आपके लिए जो अच्छे खुश हो जाएंगे, तो आपका दिन भी अच्छा और खुशनमा बन जाएगा, अब हम बात करते हैं, हमारी नेक्स राशी जो है, व्रशिक राशी, व्रशिक राशी वालो आपका दिन अच्छा है, पढ़िया है, थोड़े बात अपन डाउन समयना आपको हमिश पहले, उसके बाद साइन करें, तो अब हम आपको बता रहे हैं, आपके लिए आठ अंग शुब रहेगा, आपको काला यसा लेटी रंग पहनना चाहिए, शेंदेव की थोड़ी पूजा पाट करेंगे, थोड़ से सूरेदेव के भी पूजा कर सकते हैं, तो निश्य दूर आपको लाप मिलेगा, नेक्स नमबर पर आती है धनुराशी, धनुराशी वाल आपको सौस अच्छा रहेगा, बढ़िया है, लेकिन पैसे के मामले में थोड़ा जोल हो सकता है, परिवारी समद्ध आपका अच्छा रहेगा, प्रेम समद्ध में भी थोड़ा सा आपको फा अच्छा है, लाल रंग आपके लिए शुप रहेगा, और आपको मातल लक्षमी की पूजा पहट अरादना करनी चुएंगे, नेक्स नमबर पर आती है, मकर राशी, मकर राशी वालो, स्वास अच्छा रहेगा, धन्संपती के बाब में बोलों कि ये पैसा आएगा, जाए ये प्रेम समझ अच्छे है, विरसाई भी आपका ठीक टा किया, और वाहिक जीन भी आपका, बहुत अच्छा भी नहीं, बहुत भी नहीं है कि नॉर्मल चलेगा, पांच नमबर आपके लिए शुप रहने वाला है, और मकर राशी वालो, हाला फिरोजा क्रार आपको पहन अच्छे है, और गाएं कुत्ता को वा इनको रोटी देंगे, तो अच्छा रहेगा, और हां मकर राशी वालो, आपको समझा देती हूं, आपको आथ लोग आते हैं, शनी की राशी में, ठीक है, साड़े साथी चल रही है, अंती में आप पे चल रहा है, ध्यान रखेगा, तो अब हम बात करेंगे, आगे, हमारी जो नेक्स राशी है, वो है कुम राशी, कुम राशी, शनी की साड़े साथी चल रही है, इसलिए अपना ध्यान रखेगा, तो कुम राशी वालो, आपका स्वा सच्छा रहेगा, धंसम पत्ती भी ठीक रहेगी, परिवार में पत्ति नारे में पत्त पत्ति हैं, वो अपने सर से लेके पेर तक साथ बार उतारना है, बुलना है कि मेरे शिरी पे, मेरे साथमा पे, जो भी मेरे पूर जर्म के करब हैं, पाप है, जिसके उसे शरी देव मुझसे नाजे, कोई भी देवी देपता है या ग्रहे नरास है, उसको शमा करें और इसके लिए मैं चीटियों को बहुजन कराने के विस्ता करा रहा हूं, या करा रही हूं, और मुझपे मेरे शरीपे से मेरे आत्मा से, इस जर्म के पिछल सब ही जर्मों के, जो भी दूश प्रभवाय हाई, पाप, बद्वा, शाप, सब को खतम करें, बस ऐसा करके आपको वो पुरा को पुरा नारल जो है, रख्यान है कहां, पीपल के पेड़ या बरगत के पेड़ की जड़ के पार अपने उपर खोला हुआ है, तो चीट के अपने अप लग जाएगी, इस बाइगो कीजिएगा, शानी के साड़े साथी आपको जड़ा दिक्कत नहीं करेगी, क्योंकि जो चीटों का सेवा करते हैं, शानी देव उनको परशान नहीं करते हैं, तो अब हम नेक्स नमबर पे पहनना चाहिए, चांदी से बनीवी कोई गाएं का दान कर सकते हैं, या गाएं की सिवा करेंगे, उस्षी दूरूब से लाप लेगा, हमारी जो अब लास्ट की जो राशी आती है, वहाती मीन राशी, तो मीन राशी वालो, आपका स्वास डग भूंगाएगा, थोड़ा ब बहुत बुरी भी नहीं है, होसाता थोड़ा बहुत जगड़ा हो जाए, तो आपको क्या करना है, आपको नौ नमबर आपके लगई है, लाल रंग आपको पहनना चाहिए, माते पे के सिरका ते लग लगाई है, पग और हनमयन जी की पुचा पार्ट करेंगे, तो आपको ल